Hello friends, welcome to my channel My Unique Academy. Friends, मैं आपको पढ़ा रहा था Far From The Madding Crowd और इसकी डिटेल स्टडी में करा रहा था आपको। तो मैंने बताया था जो इसकी क्लासेस में वो दूसरे चैनल पर चलेंगी, आगे की क्लासेस, अभी कुछ इंट्रोडक्शन की क्लासेस यहाँ पर चलेंगी। तो जल्दी से आप दूसरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। तो अभी तक मैंने इंट्रोडक्शन में दो पार्ट बनाए हैं, मतलब दो वीडियो आया है। एक में मैंने आपको मेजर कैरेक्टर के बारे में बताया था कि कौन-कौन से मुख्य कैरेक्टर हैं, और फिर दूसरा वीडियो मैंने बत-, अ, बनाया था उसमें मैंने आपको माइनर कैरेक्टर्स के बारे में बताया था, मतलब अन्य कैरेक्टर भी इसमें जो हैं उनके बारे में। और ये जो आज की तीसरी वीडियो है इसमें हम लोग बात करेंगे कुछ स्थानों की, प्लेसेस की। ओके, जो कुछ इंपॉर्टेंट प्लेस हैं, जैसे वेदरबरी नाम आता है, Casterbridge, वेसेक्स, तो इन स्थानों के बारे में हम लोग थोड़ा-थोड़ा जानेंगे, दो-दो लाइन, जो जो इम्पोर्टेंट प्लेस है, क्योंकि जब मैं डिटेल में पढ़ाऊँगा आपको चैप्टर वाइज तो उसमें कुछ वर्ड आएँगे, कुछ प्लेस के नाम आएँगे, तो उनके बारे में थोड़ा बहुत आप जाने रहिए। ओके, ताकि आपको डिटेल में जब पढ़ाऊँ तो कंफ्यूजन ना रहे कि Casterbridge क्या है, वेसेक्स क्या है, ओके, शॉर्ट स्वॉर्ड क्या है, तो ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बता दी जाएंगी। सबसे पहला जो प्लेस है यहाँ पर है वेदरबरी, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस है, बार-बार इसका वर्णन आएगा, इस नाम को बार-बार लिया जाएगा जब मैं पढ़ाऊँगा आपको। तो वेदरबरी क्या है, most of the actions of the story Far From The Madding Crowd takes place at this village. ये एक गांव है इंग्लैंड का। ओके, वेदरबरी क्या है, एक गांव है, और Far From The Madding Crowd जो स्टोरी है इसका सबसे ज़्यादा जो एक्शन होता है यानी क्रियाकलाप है इसी के चारों तरफ घटित होता है। सबसे ज़्यादा जो सीन दिखाया जाता है वो वेदरबरी का ही दिखाया जाता है। ओके, अब होता क्या है इसमें, after leaving Norcombe Hill Bathsheba had come to Weatherbury. जब Bathsheba नॉरकॉम्बो हिल छोड़ देती है तो कहाँ रहने चली आती है, Weatherbury. It was twenty miles away from Norcombe Hill. Norcombe Hill से वेदरबरी कितने किलोमीटर दूर है, ट्वेंटी माइल्स यानी बीस मील दूर है। Okay, here Bathsheba had inherited the farm, the farm property of her uncle after his death. जब Bathsheba के अंकल की अचानक डेथ हो जाती, मृत्यु हो जाती है, तो उनका जो फार्म रहता है, संपत्ति रहती है, उसकी मालिक कौन बन जाती है, Bathsheba. तो यहीं पर आती है वेदरबरी में। ओके, पहले Bathsheba रहती है नॉरकॉम्बो हिल में अपनी आंट के पास, लेकिन जब उसके अंकल की मृत्यु हो जाती है तो वो वेदरबरी चली आती है उनके फार्म को संभालने के लिए, कारोबार देखने के लिए। ओके, तो ये जो वेदरबरी है इंग्लैंड का एक छोटा सा गांव है।
और Far From The Madding Crowd की जो अधिकतम घटनाएं हैं वो यहीं पर घटित होती हैं। फिर एक नाम आता है वेदरबरी अपर फार्म। ओके, तो ये क्या है? The name of the farm of Bathsheba Everdene, यानी Bathsheba एवरडीन का जो फार्म था इसके अंकल का वास्तव में फार्म था। जब, जब अंकल जी इसके नहीं रहे तो उसका जो कारभार था पूरा Bathsheba ने संभाला, तो उस फार्म का नाम था वेदरबरी अपर फार्म। ओके, जिस फार्म को Bathsheba ने संभाला था उस फार्म का नाम था वेदरबरी अपर फार्म। वेसेक्स एक नाम आता है, तो वेसेक्स क्या है? The south western part of England was called Wessex, यानी कि इंग्लैंड का जो दक्षिणी पश्चिमी भाग था उसको वेसेक्स बोला जाता है। Thomas Hardy belongs to this region, Thomas Hardy इसी रीजन से बिलोंग करते हैं। ओके, Thomas Hardy ने इस नॉवेल को लिखा है तो वो यहीं से बिलोंग करते थे। He closes this region to be the scene of the action of his novels. उन्होंने जितनी नॉवेल्स लिखी हैं Thomas Hardy ने लगभग इसी में बंद करके लिखी है, मतलब इसी क्षेत्र में वो बंद रहे, इसके बाहर नहीं गए हैं। ओके, तो क्लोजेस का मतलब उन्होंने बंद कर दिया, his reason मतलब अपना क्षेत्र, to be the scene of the action of his novels, इनके नॉवेल्स के जितने भी एक्शन होते थे उनको वेसेक्स के अंदर ही रखा। मान लीजिए ये वेसेक्स की बाउंड्री है तो अपने नॉवेल सारे यहीं पर लिखे हैं, इस क्षेत्र का कहीं वर्णन कर दिया, कहीं इस क्षेत्र का वर्णन कर दिया, कहीं इस, ऐसे, मतलब वेसेक्स के बाहर बहुत कम ही नॉवेल्स उन्होंने लिखे हैं। ओके, सारी सीन वो कहाँ लेते हैं? वेसेक्स के अंदर किसी ने। Although there is now no region और district of this name it, हालांकि अब अगर हम देखें तो इस नाम का कोई शहर नहीं है। ओके, अगर हम देखें अब तो इस नाम का कोई शहर आपको इंग्लैंड में नहीं मिलेगा। Hardy revived this old name Wessex, Hardy ने इसको पुनर्जीवित किया था। Okay, and has assumed special significance in the novel, और इस स्थान का नॉवेल में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। तो वेसेक्स एक दक्षिणी पश्चिमी इलाका था इंग्लैंड का, जहाँ पर मतलब ये जो Thomas Hardy हैं ये बिलोंग करते थे वहीं से, और सारी नॉवेल्स अपने उसी क्षेत्र में लिखी हैं, यानी कि इनकी सारी नॉवेल्स उसी के क्षेत्र के बेस पर है, मतलब आसपास के क्षेत्रों के बारे में इन्होंने वर्णन किया है अपने नॉवेल्स में। फिर यहाँ पर एक नाम आता है Norcombe Hills. Okay, the place where Gabriel Oak lived, ये वही स्थान है जहाँ पर गैब्रियल ओक रहता था before coming to Weatherbury village. Weatherbury village आने से पहले, यानी वेदरबरी विलेज आने से पहले गैब्रियल ओक कहाँ रहता था? नॉरकॉम्बो हिल में। जब इसकी सारी सीपे, मतलब इसकी भेड़ें सारी गिर जाती हैं खाई में, तो ये फिर कहाँ चला जाता है? वेदरबरी, ओके, जॉब को ढूँढने के लिए। लेकिन उसके पहले कहाँ रहता था? नॉरकॉम्बो हिल में। It was here that Gabriel Oak first met, proposed love to and was rejected by Bathsheba Everdene. यही वो स्थान था, यानी नॉरकॉम्बो हिल वो स्थान था जहाँ पर Bathsheba से पहली बार गैब्रियल ओक मिलता है, उनको प्रपोज करता है और Bathsheba इनको रिजेक्ट भी कर देती है। ओके, अपने लव का प्रपोजल मारता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और मुझसे शादी कर लो, मैं तुम्हें बहुत खुश रखूँगा, ऐसा मतलब वो कुछ भी कहता, आप पढ़ेंगे आगे। तो Bathsheba कहती है तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो, ठीक है, लेकिन मैं तुमसे थोड़ा सा भी प्यार नहीं करती हूँ। ओके, तो ये चला आता है। तो कहाँ पर मिले थे दोनों? नॉरकॉम्बो में। नॉरकॉम बोलते हैं, कहीं कहीं नॉरकॉम्बो लिखा होता है। ओके, तो नॉरकॉम्ब हिल लिखा हुआ है यहाँ पर। फिर है लिटिल वेदर बरी फॉर्म, तो ये क्या है? This was the name of the farm belonging to farmer Boldwood, a rich middle aged bachelor of Weatherbury. Weatherbury का एक फार्मर था, मतलब अमीर किसान था, जो कि मध्य आयु का था, इकतालीस साल का था। तो उसी, उसके फॉर्म का नाम क्या था? लिटिल वेदरबरी फॉर्म। Boldwood के फॉर्म का नाम क्या था? लिटिल वेदरबरी फॉर्म। मैंने आपको एक वीडियो बनाया है, उसमें मैंने आपको पहले ही बता दिया थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन ओके कि Boldwood कौन था, गैब्रियल ओक कौन था, Bathsheba कौन था, ट्रॉय कौन था, सब कुछ मैंने बता दिया। तो इस प्रकार अगर आप सीक्वेंस से देखेंगे सारे वीडियोस को तो आपको समझ में आएगा। अब यहाँ पर मैं थोड़ा-थोड़ा आपको प्लेस के बारे में बता दूँ। जैसे एक नाम आता है Warren's Malt House, a popular eating house of Weatherbury. एक प्रचलित ईटिंग हाउस था, मतलब जहाँ लोग खाने पीने के लिए जाते थे, शराब वगैरह मिलती थी कुछ, ओके, खाने पीने की चीज़ें मिलती थी। तो ये वेदरबरी का एक खाने पीने का घर था। It was run by old man Warren, एक बूढ़ा आदमी था वैरन, ओके, एक बूढ़ा आदमी था वैरन, उसी के द्वारा ये जो हाउस है चलाया जाता था, यानी रन कराया जाता था, मतलब कारोबार कौन देखता था? वैरन, मालिक था आप कह सकते हैं एक प्रकार से। Warren was an old friend of Gabriel's grandfather. Gabriel के जो ग्रैंडफादर थे, दादा थे, उनका मित्र था कौन? Warren. Okay, it was that place most of Bathsheba's workman came for eating, drinking and merry making. तो यही वो स्थान था जहाँ पर Bathsheba के काम करने वाले लोग आते थे, खाते थे, पीते थे, यानी ड्रिंक करते थे शराब वगैरह, और मज़े करते थे। ओके, Bathsheba के फार्म में जितने लोग काम करते थे, जब वो काम से छुट्टी पाते थे तो कहाँ आते थे? वैरन के माल्ट हाउस में आते थे। यहाँ पर मदिरा वगैरह मिलती थी और सारी चीज़ें खाने पीने इंजॉय करने की। ओके, तो यहीं पर आते थे। फिर एक नाम आता है, बहुत ही इम्पोर्टेंट नेम है, Casterbridge.
It was a small town situated at a distance of only six miles from Weatherbury, यानी वेदरबरी से छः मील की दूरी पर स्थित था, एक छोटा सा टाउन था Casterbridge. Okay, it was the centre of agricultural activities of the neighbouring area, यानी आस पड़ोस का जो एरिया था उसका एक सेंटर था, केंद्र था, और यहाँ पर कृषि बहुत ज़्यादा होती थी। ओके, कृषि क्षेत्रों का एक प्रकार से केंद्र था आसपास के क्षेत्रों का। Hiring fairs were held here. Hiring fairs, देखिए हायरिंग फेयर्स मैं आपको बताऊंगा, यहाँ पर थोड़ा सा बता दूं आपको कि एक प्रकार का मेला लगता था उस, जिसमें मतलब सेफर्ड, बैलिफ ये सब खरीदे बेचे जाते थे। ओके, जैसे हायरिंग फेयर मतलब ये होता है जैसे किसी को अपने फार्म के लिए नौकर चाहिए, देखने भालने के लिए कोई आदमी चाहिए, तो वो इसी मेले में जाता था और कोई ना कोई इसको मजदूर, गुलाम मिल जाता था। गुलाम नहीं कह सकते, एक प्रकार से बैलिफ कह सकते थे उसको, एक पद का पद दिया जाता है, पद दिया जाता था कि आप हमारे फार्म को देखेंगे, तो उन नौकर, उन नौकरों का एक मेला था। ओके, हायरिंग का मतलब यही होता है। तो Casterbridge में ये मेला आयोजित किया जाता था। यहाँ पर बड़े-बड़े फार्म के मालिक आते थे और अपने फार्म की रखवाली के लिए आदमियों को खरीदते थे या फिर नियुक्त करते थे, जो कुछ भी कह लीजिए, गुलाम बना के नहीं रखते थे। Okay, on every Saturday a weekly corn market was held here to which most of the farmers of the neighbouring area came regularly. यहाँ पर क्या होता था, प्रत्येक शनिवार को, सप्ताह में एक शनिवार होता है ना, तो प्रत्येक शनिवार को एक कॉर्न मार्केट लगता था, मतलब जहाँ जहाँ पर कॉर्न वगैरह बेचे जाते थे। कॉर्न मतलब आप जानते हैं क्या होता है, अनाज होता है एक प्रकार का। तो कॉर्न मार्केट लगता था हर शनिवार को, और यहाँ पर जो शहर के या फिर गांव के जो रिच फार्मर हैं, ट्रेडर्स हैं, वो सब लोग यहाँ पर आते थे। ओके, और यहाँ पर व्यापार करते थे। It was also administrative headquarters with court, jail, orphanage. It was a important town. और ये एक महत्वपूर्ण टाउन था। यहाँ पर प्रशासनिक क्षेत्र भी थे, जैसे हेडक्वार्टर्स था यानी मुख्यालय था, कोर्ट यानी कि मतलब न्यायालय भी यहाँ पर था, एक जेल था, ऑर्फनेज मतलब एक शरण स्थल था, मतलब जहाँ पर शरणार्थी आ, आकर रुकते थे, यानी जिसका कोई नहीं है, कोई मतलब जैसे अनाथ है या फिर शरणार्थी है तो आकर के यहाँ पर रुकता था। गरीब बच्चों के लिए ऑर्फनेज होता था। ओके, तो ये Casterbridge एक प्रकार से मुख्य केंद्र था पूरे उस समय जो नॉवेल लिखा गया है उसका एक मुख्य शहर है Casterbridge.
अब यहाँ देखिए Casterbridge यूनियन हाउस, तो Casterbridge यूनियन हाउस क्या था? एक ऑर्फनेज था। अभी अभी ऑर्फनेज मैंने आपको बताया क्या है कि जहाँ पर गरीब बच्चे आते थे, इनको खाना वगैरह दिया जाता था, रहने के लिए स्थान दिया जाता था। तो Casterbridge यूनियन हाउस क्या था? एक ऑर्फनेज था। Where the poor could get food and shelter, जहाँ पर गरीब बच्चे या गरीब लोग, बच्चे ही ज़रूरी नहीं कि बच्चे ही हों, गरीब लोग आते थे, थोड़ा बहुत खाना पीना पाते थे, रहते थे। Okay, it was here that Fanny Robin died in a miserable state in child birth. Child birth मतलब यहीं पर फैनी रॉबिन की डेथ हो जाती है जब वो मतलब प्रेग्नेंट होती है और एक बच्चा उसको होता है, तो यहीं पर उसकी डेथ हो जाती है। ओके, तो कहाँ पर डेथ होती है? Casterbridge यूनियन हाउस में। अब यहाँ पर एक और वर्ड आता है किंग्स आर्म इन। तो इन का मतलब होता है सराय, मतलब जहाँ पर लोग आराम करने के लिए आते हैं, इंजॉय करने के लिए आते हैं, सराय। ओके, द बेस्ट इन, यहाँ देखिए डबल एन होगा। ओके, ये डबल एन होगा, inn. The best inn of Casterbridge, ये Casterbridge का सबसे अच्छा इन था, मतलब सराय था। It was very close to the corn market, ये कॉर्न मार्केट के एकदम पास था। It was patronised by the farmers, traders and shopkeepers of Casterbridge, यानी Casterbridge के जो शॉपकीपर होते थे, दुकानदार होते थे, व्यापारी होते थे, किसान होते थे बड़े बड़े, वही लोग इसके संरक्षक थे, मतलब इसको बनाए थे एक प्रकार से। यहाँ पर वही लोग आते थे, मिलते थे, रहते थे, थोड़ा समय बिताते थे। ओके, तो किंग्स आर्म इन है। फिर यहाँ वाइट हार्ट टैवर्न, एक शराब की दुकान थी, आप कह सकते हैं। It was a liquor shop of Casterbridge, यानी Casterbridge का एक शराब की दुकान थी, मदिरा की दुकान थी। शॉर्ट्सफोर्ड क्या है, मैं थोड़ा थोड़ा आपको बता देता हूँ क्योंकि बीच में जब नाम आएगा तो मैं थोड़ा सा और इसमें बताऊँगा। ओके, जब मैं डिटेल में पढ़ाऊँगा चैप्टर वाइज, अभी तो मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन बता रहा हूँ। It was a small town away from Weatherbury, ये वेदरबरी से थोड़ा सा दूर एक छोटा सा टाउन था। Okay, here also hiring fairs were held, यहाँ, यहाँ भी हायरिंग फेयर मतलब खरीदने बेचने वाला जो आ, मेला था वो लगता था, जहाँ पर अपने फॉर्म के लिए लोगों को खरीदा जाता था रखवाले के लिए। Okay, when Gabriel Oak was unsuccessful in getting job at Casterbridge, he decided to go to hiring fairs at Shortford. जब गैब्रियल ओक Casterbridge में कोई काम नहीं पाता, वहाँ पर असफल हो जाता है जॉब को ढूंढने में, तब ये कहाँ जाता है? ये शॉर्टफोर्ड ही जाता है। ओके, वहाँ जाता है कि कोई मुझे अपने फॉर्म में रखने के लिए ख़रीद ले, कुछ पैसे मुझे दे दे। ओके, तो वहीं पर जाता है Gabriel Oak. When Gabriel Oak was going to Shortford, जब गैब्रियल ओक यहाँ पर जा रहा था, ही सॉ द फायर, तो तभी इसको आग दिखती है कि एक फॉर्म में या किसी घर में आग लगी हुई है वेदरबरी के निकट, and he helped in putting it out, और गैब्रियल वहाँ जाता है, आग को बुझाने में मदद करता है।
एक मतलब एक फिल्म बनी है, इंग्लिश में फिल्म है, यूट्यूब पर आपको मिल जाएगी, तो उसको देखिए ना तो पूरा सीन आपको समझ में आ जाएगा। एक मूवी है, तीन चार घंटे की है, इंग्लिश में है, तो उसको आप देखेंगे तो पूरा Far From The Madding Crowd आपको समझ में आ जाएगा। एक नाम आता है बाथ, तो ये भी एक स्थान का नाम है। Okay, a town in the Wessex region, यानी वेसेक्स के क्षेत्र में एक छोटा सा टाउन था। Famous all over England for its well known hot springs, यानी अपने हॉट स्प्रिंग्स के लिए, यानी हॉट का मतलब गर्म, स्प्रिंग का मतलब एक प्रकार का सीजन है, ओके, ऋतु है, बसंत ऋतु इसको बोलते हैं, तो उसके लिए फेमस है पूरे इंग्लैंड में। And was popular health resort, it was that secretly married Troy, ये वही स्थान था जहाँ पर चुपके से ट्रॉय ने Bathsheba से शादी की थी। ओके, फिर यहाँ पर एक स्थान का नाम आता है बडमाउथ, ए सी पोर्ट, एक बंदरगाह कह सकते हैं, समुद्र का किनारा था। It was specially famous for horse riding, और यहाँ पर घुड़सवारी जो रेस है वो अक्सर होती थी, यानी घुड़सवारी लोग जो अपना रेस प्रतियोगिता करते थे यहीं पर करते थे। समुद्र के किनारे अक्सर होता है, घोड़ों पर बैठकर लोग इंजॉय करते हैं, तो ये बडमाउथ वही इलाका था। लुलविंड कोव, ओके, एक प्रकार से ये भी समुद्र का किनारा था और यहीं पर ट्रॉय जो था, सर्जन ट्रॉय, वो डूब गया था। Okay, small portion of sea, यानी कि समुद्र का एक छोटा सा किनारा है। Surrounded almost all sides by the hills, चारों ओर से पहाड़ियों से घिरा हुआ है। It was near Budmouth, और ये बडमाउथ के पास ही था। Okay, Troy was drowned here and was saved by a passing boat, यहीं पर ट्रॉय आता है नहाने के लिए, फिर वो डूबने लगता है, मरने वाला होता है, तभी एक बोट यानी नाव उसको बचा लेती है। फिर है Green Hill, it was near Weatherbury, Weatherbury के पास ही है। A famous sheep fair was held annually, यहाँ पर एक प्रसिद्ध भेड़ का मेला लगता था, मतलब भेड़ें खरीदी बेची जाती थी, तो यहाँ पर ग्रीन हिल के पास एक भेड़ का मेला लगता था। Bathsheba had come here with all her workman, Bathsheba यहाँ अपने सभी कर्मचारियों के साथ आती थी, यानी जो Bathsheba के फॉर्म में काम करते थे उन सभी के साथ यहाँ पर आती थी। फिर यहाँ All Saints Church and All Soul Church, तो ये दो चर्च थे। ओके, ये मिलिट्री स्टेशन के पास, यानी कि जो सैनिक छावनी थी उसी के पास दो चर्च थे। तो फैनी रॉबिन और ट्रॉय दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे पहले, बाद में ट्रॉय की शादी Bathsheba से हो जाती है, लेकिन शुरू में ट्रॉय फैनी रॉबिन से प्यार करता था। तो एक बार होता क्या है कि फैनी रॉबिन को बुलाता है आ, शादी के लिए, मतलब ट्रॉय बुलाता है फैनी रॉबिन को कि आओ हम दोनों शादी कर लें। तो जिस चर्च में बुलाता है फैनी रॉबिन उस चर्च में नहीं पहुंचती, वो गलत चर्च में पहुंच जाती है। ओके, कन्फ्यूज़न के कारण, क्योंकि नाम दोनों का एक ही जैसा है, All Saints Church, All Soul Church, नाम एक ही जैसा है, इसलिए फैनी रॉबिन गलत चर्च में पहुंच जाती है, वहाँ पर इंतज़ार करती रहती है, फिर शादी का समय निकल जाता है और शादी नहीं हो पाती। बाद में जब उसको पता चलता है कि दूसरा चर्च है, तब वो जाती है दूसरे चर्च में, यानी कि जहाँ मतलब ट्रॉय रहता है वहाँ पर वो जाती है और शादी का समय निकल जाता है। ट्रॉय गुस्सा हो जाता है कि तुम कहाँ थी अब तक, मैं इंतज़ार कर रहा था। हालांकि शादी नहीं हो पाती है, वहीं से थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है। ओके, एक प्रकार से शादी नहीं हो पाती दोनों की। तो फैनी, अब इसको मैं थोड़ा सा पढ़ा देता हूँ। देखिए, the two churches at military station, military station के पास दो church. The similarity in the name created confusion, इन दोनों नामों में जो सिमिलैरिटी यानी समानता है, इसी से कन्फ्यूज़न हो जाता है। Fanny and Troy were to be married at one of them, इनमें से एक स्थान पर यानी एक चर्च पर इन दोनों की शादी होनी थी, फैनी और रॉबिन और ट्रॉय की। But Fanny waited at the wrong church, लेकिन फैनी कहाँ वेट करती है, दूसरे चर्च यानी गलत चर्च में चली जाती है। एंड when she realise, जब उसको महसूस होता है, ज्ञात होता है हर मिस्टेक, अपनी गलती, यानी जब उसको अपनी गलती का एहसास होता है, and came to the right church, और वो जब सही चर्च में आती है, the time for marriage was over, तो शादी का टाइम तब तक ख़त्म हो जाता है। They could not be married, उनकी शादी नहीं हो पाती है। फिर जो ट्रॉय है गुस्सा होकर चला जाता है फैनी रॉबिन को छोड़ करके। सर्टेन टर्नपाइक, ये शुरुआत में ही आपको जब पहला चैप्टर मैं आपको पढ़ाऊंगा तो वहाँ पर ये वर्ड आएगा, सर्टेन टर्नपाइक। ओके, तो एक चुंगी नाका होता है। जैसे मान लीजिए मैंने आपको बताया था पहले वाले वीडियो में कि ये रोड है, ये एक स्थान का नाम है, ये एक, एक शहर का नाम है, दो शहर हैं, तो बीच में क्या होता है, एक चुंगी नाका होता है। यहाँ से अगर आप जाएंगे दूसरे शहर में, ओके, अगर मान लीजिए आप इधर जा रहे हैं तो यहाँ पर कुछ पुलिस लगी होगी, वहाँ पर आपको टैक्स वगैरह देना पड़ेगा, तब आप इधर जा पाएंगे। तो टर्नपाइक क्या था, वही एक टैक्स वाला एरिया था। ओके, ये शॉर्ट ट्रैफिक चेक पोस्ट है, देखिए ट्रैफिक चेक पोस्ट जहाँ पर चेक की जाती थी। वेदरबरी बाथ रोड, यानी कि वेदरबरी और बाथ जो रोड थी, जैसे गोंडा टू बलरामपुर, ओके, जम्मू कश्मीर से हिमाचल प्रदेश रोड है, ऐसे मान लीजिए दो स्थानों के बीच का जो रोड होता है, जैसे वेदरबरी और बाथ, तो इनके बीच का जो रोड था उसी रोड पर ये एक चुंगी नाका था, ट्रैफिक चेक पोस्ट था। The vehicles could not pass, जो साधन थे, परिवहन थे, बस, ट्रक, मोटर गाड़ी जो भी थे, बैलगाड़ी वगैरह, उसमें वो पास नहीं हो सकते थे unless the gate was open, जब तक गेट ओपन ना किया जाए। आफ्टर टेकिंग ऑक्ट्रॉई, ऑक्ट्रॉई मतलब आप कह सकते हैं, देख लीजिए इसको सर्च करके, ऑक्ट्रॉई में आ, मेरा मानना है कि ऑक्ट्रॉई का मतलब यही होता होगा कोई टैक्स वगैरह था, ओके, उसी का नाम ऑक्ट्रॉई था। तो जब तक आप वो नहीं देंगे तब तक गेट नहीं खुलेगा, और गेट नहीं खुलेगा तो आप जा नहीं, जा नहीं पाएंगे।
तो ये मैंने कुछ आपको स्थानों के नाम बता दिए, ओके, इंपॉर्टेंट प्लेस जो थे उनके नाम मैंने बताए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नए चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अगले वीडियो में मैं एक वीडियो मतलब एक वीडियो और बनाऊंगा अभी इंट्रोडक्शन पर, उसमें मैं थोड़े से टर्म्स बताऊंगा कि बैलिफ क्या है, फार्मर क्या है, कॉर्न मार्केट क्या है, ओके, हायरिंग फेयर क्या है, जिससे आपका थोड़ा सा कन्फ्यूज़न जो है वो और एकदम क्लियर हो जाए आपका। ओके, तो एक वीडियो और आएगी इंट्रोडक्शन, उसके बाद मैं सीधे आपको चैप्टर पढ़ाऊँगा।